परदानमंतरी नरेंदर मोदी ने इस वर्ष होने वाले बोर्ड परिक्षाओं से पहले चातर चातरों को तनाव से मुक्त रहने के टिप्स देने के लिए उनसे परिक्षा पे चर्चा की। परदानमंतरी नरेंदर मोदी ने इस दोरान कहा कि हर माता पिता को अपने बच्चे को परोथ साहित करना चाहिए परिक्षा का महतव तो है लेकिन ये जीवन की परिक्षा नहीं है उन्होंने कहा कि अगर हम अपने आपको कसोटी के तराजु पर जोंकेंगे नहीं तो जिंद का मतलब ही होता है गती जिंदगी का मतलब ही होता है सपने परदानमंतरी नरेंदर मोदी ने कहा कि जब मन में अपने पन का भाव पैदा हो जाता है तो फिर शरीर में उर्जा अपने आप आती है और ठकान कभी घर का दर्वा जान नहीं देखती है मेरे लिए भी देश की स सवा सो करोड देशवासी मेरा परिवार हैं धरमशला के हाई लेंड पब्लिक स्कूल से की चर्चा में भाग लेने दिल्ली गए ग्यारवी के चातर शौर राजपूत के स्कूल में इस बात को लेकर खासा उत्सा देखने को मिला स्कूल प्रबंदन द्वारा चातरों को ये का राजिकिये वरिष्ट माद्यमिक पाडशाला भराडी बिलासपूर से जमा एक कक्षा का दिवेश राजिकिये वरिष्ट माद्यमिक स्कूल मंडी से निखिल जवाहर नवध्य स्कूल भेखुवेला उना से गुरमीत केंद्री विद्याले मंडी की जूली वर्मा केंद्री चिक शिखा और विशाकी भी दिल्ली भाग लेने गए हुए हैं। चिक शिखा और आज भी हमने पुरा रेंविट किया है ताकि बच्चे ये देख सके इस साल बच्चों का उत्सा इस प्रोग्राम को देखने को थोड़ा सा अलग है क्योंकि हमारे स्कूल का एक बच्चा शौरय राजपूत क्लास 11 का स्टूडन्ट यहां से सिलेक्ट हुआ है तो बच्चों में भी बहुत अच्छी से एक हैपिनेस है उनको एक मतलब वेटिंग मोमेंट है कि हम कब उस बच्चे को अपने प्रधामंद्री जी के साथ बातचीत करते हुए देखें अज़ देफिनेटल आज इस स्कूल यहां वेरी प्राओट शौरय के लिए वे फिलिए वेरी हापी अल आर बेस्ट विशेश फाट चाइड में डू वेल इस लाइफ और हमें इस तरह से मौका हमारे बच्चों को बिलता जाए हम हमेशा इस कोशिश में लगे रहेंगे मैं शौरय के बारे में थोड़ा बता है किस तरह का उसका सभाव है और किस तरह का उसका विक्तित्व है कैसे वो स्कूल में किस तरह से रहते हैं शार्या काफी सालों से हमार साथ इस्कूल में चुड़ा हुआ है वह काफी शान सोगहाफ का बच्चा है और उसमें कभी भी हमने हैं यह नहीं देखा कि कुछ करने के लिए वो मना करें He always has that spirit की हामे कर लूँगा लेकिन वो वैसे बहुत शांत रहने वाला बचा है तो हमें कभी उसमें कोई कमी दिखी नहीं है और जैस बिकॉल वो तोड़ा शाय है नेजर से तो हम उसको हमेशा इस चीज के लिए एंकरेज करते रहे हैं कि वो आगे आए तो चाहिए वो प्लेज में पार्टिस्पेशन करना हो तो उसको हमने लीड रोल में इसलिए शायद प्रजेक्ट किया ताकि वो उसको एक हांसला उजाई मिल सके तो कोशिश हमें हमेश्री एगए और इस तरह के जो आज उसको मौका मिला है आम शूर यह प्लाटफॉर्म उसकी लाइफ का सबसे बहतर प्लाटफॉर्म है उसको एंकरेट्मेंट डेफिनेटली मिलेगी और वो लाइफ में इससे कई ही आगे बहुत बढ़िया परफॉर्म करेगा